ये जिन्दगी हसने और मुस्कुराने के लिए मिली है ना कि रोने और दुखी होने के लिए मिली है ये जीवन तो एक उस्सव है ये जीवन तो आनंद से भरा हुआ है पर फिर भी ना जाने क्यों लोग सारी जिन्दगी खुशियों को तलाशते रह जाते हैं नूनते रह जा आप जिन्दगी में खुश रहेंगे या दुखी रहेंगे, यह इस पर निरभर करता है कि आपका जिन्दगी के लिए नज़रिया कैसा है। ये दस बाते हैं, दस सादते हैं, जो भी इनसान ये दस हैबिट्स, दस सादते अपनी जिन्दगी में अपना लेगा, वो जिन्दगी में हमेशा खुश रहना सीख जाएगा सबसे पहली बात, Positive Mind जिन्दगी की हर Situation में, हर बात में आप कुछ Positive देख पाएं, आप कुछ अच्छा देख पाएं चाहे कितनी भी कठिन से कठिन परिस्टी क्यों ना आजा है जिन्दगी में, फिर भी जो इनसान उस परिस्टी में कुछ अच्छा देख सकता है, उसके लिए वो दुख, वो कठिनाई, बहुत छोटी पड़ जाती है और जो इनसान छोटी सी मुश्किल में भी घबरा जाता है, फिर वो मुश्किल छोटी नहीं रहती, वो बहुत बड़ी बन जाती है तो इसलिए ये बहुत जरूरी है कि जिन्दगी के लिए आपका Positive Mind हो दूसरी बात, Gratitude जिन्दगी के लिए शुक्रिया का भाव, कृतग्यता का भाव, शिकायत का भाव नहीं जिस इनसान का हृदय जितना शिकायत से भरा रहेगा, वो इनसान उतना दुखी रहेगा कई अजीब अजीब तरह के लोग मिलेंगे जिंदगी में हर किसी के साथ बहस करना ज़रूरी नहीं है आप जिंदगी में आगे बढ़ो, पुरानी बातों को भूलना सीखो और अपनी जिंदगी के बहतर भविश्य के लिए आप आगे बढ़ जाओ चौथी बात, live in the present कई लोग अपने भविश्य की योजनाओं में इतना डूब जाते हैं और अपने पास्ट से, अपने भूत काल से इतना जादा अटेच्ड हो जाते हैं कि वो अपनी जिंदगी के आज को, इस पल को जीना ही भूल जाते हैं हर इंसान इसी कोशिश में लगा रहता है कि भविश्य में किसी न किसी दिन मुझे खुशी मिल जाएगी मुझे शांती मिल जाएगी पर आपने कहीं देखा कोई शांत इंसान लोग शांत शब्द सरफ उसी के लिए यूज़ करते हैं जो मर जाता है लोग कहते हैं आज पलाना व्यक्ति शांत हो गया जब तक जिन्दा है तब तक कोई नहीं कहता कि ये शांत हो गया तो यदि आप खुशी पाना चाते हो शांती पाना चाते हो तो उसे इस पल में ढूंड लो क्योंकि शांती और खुशी इसी पल में है और पांचवी बात Always listen your inner voice हमेशा अपने दिल की आवाज सुनो अधिकतर लोगों को इसलिए दुखी देखा जाता है क्योंकि वो कहते कि हमारी जिन्दिगी में दुख उस इंसान की वज़े से है दूसरे इंसान की वज़े से उसकी वज़े से हम अपनी जिन्दिगी में खुश नहीं हो पाते तो आप दूसरों की सुनना छोड़ दो कि लोग आपके लिए क्या कहते हैं लोग तो कहेंगे ही कहेंगे आप अच्छा करो तो भी कहेंगे बुरा करो तो भी कहेंगे कुछ ना करो तो भी कहेंगे तो इस से अच्छा तो आप वो करो जो आप करना चाहते हो कम से कम आप ये तो नहीं कहोगे कि मेरी जिन्देगी में दुख दूसरे की वज़े से है फिर आप ये गर्व से कह सकोगे कि मेरी जिन्देगी में जो कुछ भी है उसके लिए मैं जिम्मेदार हूँ और छटी बात हमेशा जीतने बे ध्यान दो कभी भी हारने के बारे में सोचो ही मत कभी भी असफलता के बारे में सोचो ही मत कभी भी नाकामियाबी के बारे में सोचो ही मत हमेशा मन में विश्वास रखो कि आपको कामियाभी जरूर मिलेगी कि आप जरूर जीतोगे कि आपको सफलता जरूर मिलेगी साथवी बात Self-Forgiveness आप खुद को माफ करना सीखें खुद को भी माफ करना सीखें औरों को भी माफ करना सीखें गलती हर इंसान से होती है अगर आप कुछ करेंगे, तो उसमें कुछ अच्छा भी होगा, कुछ गलत भी होगा तो अपनी गलतियों से सीखें और आगे बढ़ें, खुद को दोशी ठहराना छोड़ दें जब तक आप खुद को माफ नहीं करेंगे, तब तक आप कभी भीतर से खुश हो ही नहीं सकते आपको वही गिल्ट खाता रहेगा, आपको वही गलानी खाती रहेगी, आप आगे बढ़ी ही नहीं पाएंगे कोई बात नहीं, जो भी हुआ, खुद को माफ कर दो जो भी अप से गलतियां हुई है या जो औरों ने आपके साथ गलत किया है, उन्हें माफ करो आप उन्हें माफ करोगे, आपके दिल में अपने आप शांतिया जाएगी क्योंकि नफरत एक ऐसा भाव है, आपके दिल का चैन सुकून सब कुछ छीन लेगा तो यदि आप हमेशा खुश रहना चाहते हैं, तो माफ करना सीखो आठवी बात, surround yourself with happy people हमेशा उन लोगों के साथ रहो, जो खुश रहते हों, जो लाइफ को जीते हों जिनके साथ बैठते ही ऐसा लगे कि बस गम में डूब गए हैं, तो ऐसे लोगों से आप दूर रहें उनी लोगों के साथ आप अपना ज़्यादा समय गोजारें, जो जिन्दगी को जीना जानते हों और नवी बात, आप हसना मुस्कुराना सीखें हमेशा बहुत जादा सीरियस रहने की जरूत नहीं है एक छोटा बच्चा कैसे बिना किसी बात के मुस्कुराता रहता है, हसता रहता है आज कल तो लोग मुस्कुराना ही भूल गए हैं कहते हैं जब तक कोई जोक न सुनने, तब तक हसी ही नहीं आती और कई लोग तो ऐसे भी होते हैं, जो कहते हैं कि हमें तो किसी जोक पर भी हसी नहीं आती हसना ही भूल गए हैं आप ये मत समझना कि खुशी या हसी किसी दुकान पर मिलेगी आपको वो आपके भीतर है, आप उसे बाहर निका लें आपके भीतर जो बच्चा चुपा बैठा है, उसको जीने दें जिन्दगी की चिंताओं को ले करके आपने अपने अंदर की खुशी को मार दिया है तो हलके फुलके रहना सीखें, खुश रहना सीखें और दसवी बात, आप डेली 15 मिनट्स मेडिटेशन जरूर करें हमने ध्यान के लिए, मेडिटेशन के लिए पहले भी कुछ विश्यव में कहा है कई लोग बुचते हैं मेडिटेशन कैसे करें वैसे तो ध्यान की बहुत सारी विधिया है पर एक बहुत सरल टेक्निक है आप एक आसन में बैटके, आँखें बन करके गहरी सांसे लीजिए, गहरी सांसे छोड़िए पर इमानदारी से ये क्रिया पूरे 5 मिनट करिए और 5 मिनट श्वासों की क्रिया के बाद आप 5 मिनट के लिए अपने मुक से ओम की ध्वनी का उच्चारण करे आप जिस भी इश्वर में विश्वास रखते हैं उसके नाम की ध्वनी का उच्चारण करें क्योंकि इश्वर के सभी नाम दिव्य उर्जा से भरे हुए हैं और कोई नाम किसी नाम से कम नहीं है जिसमी भी आप मानते हो और यदि आप किसी नाम को नहीं मानते तो आप श्वासों की किरिया को कीजिए और यदि आप इश्वर में मानते हैं तो जो भी इश्वर का नाम आपको अच्छा लगता हो और आप उसकी भी पांच मिनट के लिए ध्वनी कीजिए आप उसको भी 5 मिनटके लिए repeat कीजिए 5 मिनट श्वासों की प्रक्रिया और 5 मिनट ओम की ध्वनि करनी है और उसके बाद 5 मिनट के लिए आप आखें बंद करके बैढ जाएए बिल्कूल relax होके और छेक कीजिए कि आपके भीतर क्या चल रहा है आपकी क्या desires हैं, मैसूस कीजिए खुद के अस्तित्व को, खुद की इच्छाओं को, खुद के दर्द को, खुद की तकलीफों को, कि आपके भीतर कहां कहां क्या क्या समस्याएं हैं, आप जिन्दगी में क्या पाना चाहते हैं, तो ये 15 मिनिट का अभ्यास, यदि आप निय पाते हैं, और आप पे लोगों की बातें कम एफेक्ट करने लगती हैं, सिर्फ 15 मिनिट का अभ्यास, आपको आत्मा की शक्ती प्रदान करता है, आपको चेतना की शक्ती प्रदान करता है, तो यदि आप चाहते हैं, कि सारी जिन्दगी आप खुश रहें, मुस्कुराते र हसते रहें और जिन्दगी के एक एक पल को खुशी से जीएं, तो इन दस सादतों को कभी मत छोड़ना।